आप देख रहे हैं दखल नियूज हेड्लाइन्स के प्रायोज़क हैं रबिन्जनाथ टेगो युनिवर्सिटी ग्रैमंत्री आमिश्याह का बयान धारा 370 को पहले ही खत्म कर देना चाहिए था अब होगा कश्मीर का मिकास बीजेपी निता शिवराज सिंग ने नहरू जी को कहा अपराधी दिगविजय बोले शिवराज नहरू जी के पैरों की धूल भी नहीं सोनिया गांधी कॉंग्रेस की अंतरी मध्याक्ष कॉंग्रेस वेता किसी यान ने नाम पर नहीं हो पाई सहमार मध्यप्रदेश के मंतरी हर्श यातव का छलका दर्द बोले हम आस्तीन के साप पालते रहे हैं और मध्यप्रदेश की बेटी मेगा परमार ने यूरोप के सबसे उचे परवत माउंट एलब्रोस पर फेराया तिरंगा दिया बेटी बचाओ का संदेश नमश्कार मैं हूँ शेफाली आप देख रहे हैं दखल न्यूज अब ख़बरे विस्तार से केंद्रे ग्रह मंतरी अमिश शाह ने जम्मू कश्मीर से अनुछे 370 को खत्म करने के अपने फैसले पर कहा कि मुझे लगता है कि इसको पहले ही खत्म कर दिया जाना चाहिए था शाह ने आगे कहा कि ग्रह मंतरी के रूप में अनुछे 370 को हटाने के परिणामों को लेकर मेरे मन में कोई भ्रम नहीं था मुझे विश्वास है कि कश्मीर में आतंगवात खत्म हो जाएगा और अब कश्मीर विकास की रहा पर आगे बढ़ेगा ग्रह मंतरीया में शाह ने कहा कि बिल लाते वक्त मेरे मन में कुछ आशंकाए थी क्योंकि राजसभा में पार्टी पहुमत में नहीं है इसी वज़ा से इस बिल को हमने पहले राजसभा में पेश किया शाह चेंड़ाई में राजसभा के सभापती वेंकईया नाइडू की जिंदिगी पर एक किताब का विमोचन करने के लिए एक कारिक्रम में शिरकत कर रहे थे केंद्री ग्रहमंद्री अमिश्याह ने कहा कि धारा 370 कश्मीर को भारत से जोड़ती नहीं बलकि जोडने से रोकती थी जो सरकार है भारतिय जनता पार्टी की और एंडिये की उसने धारा 370 से इस देश को मुक्ति दिलाई है वेंक्याजी विधारती परिशत के कारे करता थे और 370 के खिलाप आंदोलन चल रहा था वेंक्याजी भी आंदोलन के हिस्से थे एक Communist Professor में पूछा कि आपने कश्मीर कभी देखा है क्या कश्मीर नहीं देखा है तो आप कश्मीर के लिए क्यों अन्दोलन करते हो वहन्काजी ने फट से जवाब दिया एक आख को दूसरी आख दिखाई नहीं देती एक आँख में दर्द होता है तो दूसरी आँख को भी तुरंत महसूस होता है ये देश के साथ बचपन से जुड़ाओ वो ही उनको यहां तक पहुचाने में सफल हुआ उन्होंने कहा जम्मू कश्मीर का मसला राजनेतिक नहीं है यह कानूनी विशे है भारत के सम्विधान म बहुत साफ है कि जम्मू कश्मीर भारत का अभिन अंग है उन्होंने कहा अब कश्मीर का तेजी से विकास होगा और वहां के लोगों को लगेगा कि अब तक उनके साथ नाइंसाफी होती रही है पूर्वे मुख्यमंत्री बीजेपी उपाध्यक्ष शिवरा सिंग चुहान के द्वारा प्रधान मंत्री जवालल नहरू को अपराधी कहे जाने के बाद विवात खड़ा हो गया है कॉंग्रेस के वरिष्ट नेता दिगविजस सिंग ने कहा कि शिवराल नहरू जी के पैरों की धूल भी नहीं है कश्मीर मुद्दे पर इस समय अधिकांज लोग कॉं पाकिस्तानी कबिलाईयों का पीछा कर रही थी तो जवालल नहरू ने युद्विराम की घोशना कर दी कश्मीर के एक पिहाई हिस्से पर पाक का कब्जा है अगर कुछ और दिनों के लिए युद्विराम नहीं होता तो पूरा कश्मीर हमारा होता पंडे जवालल नहरू अपराद ही हैं एक तो युद्विराम के दोसी हैं जब भारत की फोजें जम्बु कश्मीर से पाकिस्तानी कबाईलियों को ख़ड़ रही थी तब उनने युद्विराम कर दिया एक तहाई हिस्सा कश्मीर का पाकिस्तान के पास रह गया पाक पाइट कस्मीर है अगर और कुछ दिन युद्वराम नहीं होता तो सारा का सारा कस्मीर हमारा होता और दूसरा अपराद उन्होंने किया धारा 370 लगा के एक देश में दो निसान दो विधान दो प्रदान यह सच मुच में देश के साथ अन्यानी अपराद था पहले दिन स कि स्थापना के हम धारा 370 हटाने की बात कर रहे थे और अब धारा 370 हटी है लेकिन यह अपराद पंडित नहरू जी से हुआ है शिवराज सिंग चोहान ने कहा जवाहरलाल नहरू का दूसरा अपराद 370 है उन्होंने कहा कि एक देश में दो निशान दो विधान दो सीनियर लीडर देगविजा सिंग ने सिहोर में कहा कि नहरू जी के पैर की धूल भी नहीं है शिवराज सिंग जोहान उनको शर्मानी चाहिए लोग सभाचुनाव में करारी शिकस्त के बाद अब राहूल गांधी ने अध्यक्ष पत्छोड कर नया अध्यक्ष चुनने की जवाबदारी कॉंग्रेस ने ताओ को दी थी लेकिन लंबी मशक्कत के बाद भी कॉंग्रेस ने तक किसी नाम पर एक राय नहीं बना पाए और ठक हार कर एक बार फिर सोनिया गांधी को कॉंग्रेस का अंतरिम अध्यक्ष बनाए गया है कॉंग्रेस वर्किंग कमेटी की बैठक में सोनिया का नाम तै हुआ और उन्हें एक बार फिर अध्यक्ष पत की जिमिदारी सौपी गई पूरी कॉंग्रेस ने एक बर फिर गांधी परिवार के सदर से को अपना अध्यक्ष चुना शनिवार को ही कॉंग्रेस वरकिंग कमेटी की बैठक के बाद पार्टी ने एलान किया कि राहुल गांधी का इस्तिफा स्विकार कर लिया गया है और अगले अध्यक्ष के चुनाओ तक सोनिया गांधी पार्टी के अंतरिम अध्यक्ष बनी रहेगी अब अखिल भारतिय कमेटी का सत्र बुलाये जाएगा और नए अध्यक्ष का चैन होगा अभी अखिल भारतिय कॉंग्रेस कमेटी की बैठक की तारिख ते नहीं है सोनिया गांधी सबसे लंबे समय तक कॉंग्रेस पार्टी के अध्यक्ष रही है बारतेर क्रिके टीम के धुआधार बल्लेबाज सुरेश रेना की शुकरवार को घुटने की सरजरी हुई उन्हें इस चोट से उबरने में 6 सपता का समय लगेगा रेना के फैंस ने दुआएं मांगी हैं फैंस का कहना है कि जल्द रेना ठीक हो और मैदान में आकर हमेशा की तरहां दुआदार बल्लेबाजी करें बी सी सी आई ने अपने आधिकारिक ट्विटर अकाउंट पर रेना का हॉस्पिटल का फोटो पोस्ट करते हुए रेना की सरजरी की जानकारे दी बी सी सी आई ने बताया कि रेना को पिछले कुछ महीने से घुटने में परिशानी हो रही थी इसके चलते उनकी सरजरी की गई। सरजरी सफल हुई और रेना को रिकवरी के चार से छे हफ़ते रिहाबिलिटेशन से गुजरना होगा। बोड उनके जल्दी फिट होने की कामना करता है। वे 226 इंटरनाशनल वंडे मैचों में 35 दिशमलव 3-1 की ओसाथ से 5615 रन और 78 T20 मैचों में 29 दिशमलव 1-8 की ओसाथ से 1605 रन बना चुके हैं। रेना इंटरनाशनल क्रिकेट में कुल 62 विकेट ले चुके हैं। हो गई है। बीजेपी नेता और पूर्वमंत्री जैभान सिंग पवया जो सिंध्या के धूर विरोधी माने जाते हैं। वे कह रहे हैं कि जो तीरा देते सिंध्या में इतनी ही देश भक्ती जाग रही है तो कॉंग्रेस को ठोकर मार कर मैदान में आ जाए। हम बीजेपी में उनका स्वागत करेंगे। कहा है कॉंग्रेस को ठोकर मारे सिंध्या हम करेंगे स्वागत। सिंध्या का ट्विट सभी को हैरान कर देने वाला था। पवया ने कहा कि जो तीरा देते सिंध्या के धारा 370 के खिलाफ केंद्र सरकार के समर्थन के ट्विट पर लोग हैरान है। उन्होंने कहा कि सिंध्या जब सांसत थे और तब से अब तक हैरानी की बात ये है कि सिंध्या के बयानों में भारी फरक आया है जो आदमी राहूल के साथ संसत में टुकड़े टुकड़े गैंग का समर्थन करता था अचानक 370 के खिलाफ ट्विट हैरान करने वाला है पवया इतने में शांत नहीं हुए आगे कहा कि सिंध्या जनता के सामने साफ करे कि क्या आप अभी कॉंग्रेस में ही हो अगर आप कॉंग्रेस में ही हो तो कॉंग्रेस ने 370 हटाने का विरोध क्यों नहीं किया आपकी पार्टी का स्टैंड क्या है सिंध्या अपना स्टैंड क्लीर करे ने कहा कि सिंध्या सत्ता की मलाई खाना चाहते हैं कई जमीनों के पठ्टे कराने है तो कई जमीनों की जाच की फाइल बंद करानी है इसलिए मदधिवर्देश में कॉंगेसी बने रहना चाहते हैं तो वहीं मोधी की सुनामी से बचने और अपना भविश्य सुरक्षित रखने के लिए सिंध्या मोधी जी के सुर में सुर मिलाते हैं पवया ने आरोप लगाया कि इतिहास बताता है जब कॉंग्रेस की दुरगती हुई तो सिंध्या के पूरवजों ने कॉंग्रेस को पीट दिखाई हम आस्तीन के साब पालते रहें एंपी में कमलनास सरकार के नफकर्णियों जब मंत्री हर्श यादव सागर विधासवा सीट पर छे चुनावों और नगर निगम में लगतार मिल रही कॉंग्रेस पार्टी की हार से परिशान नजर आये हर्श यादव ने सागर के पार्टी साथ बैठते हैं तो साथ फूल करें भी कही न कहीं हमारा नुकसान हुआ है अस्तीन के साह inevitably रहे हैं इनको चिननित पर उनको एक्सपोस करना होगा और पार्टी को मजबूर बनाना होगा से यह ने हमारा है से ह। करता था हमें कहीं न कहीं ऐसे लोगों की वज़े से नुख्षान होगना पड़ा है जो बैठते तो हमारे साथ है और भूल को मुझे मालों में अस्कीन के साथ मद्रदेश में कॉंग्रेस सरकार की वादा खिलाफी से नाराज विजली वित्रण करने वाले सभी कंपनियों के आउट सोर्स करमचारियों ने सरकार के खिलाफ प्रदेशन कर उसे उसका वादा याद दिलवाया इन प्रदेशन कारी करमचारियों को खदेड़ने के लिए पुरिस को लाठी चार्ज करना पड़ा मद्रप्रदेश में विजली वित्रण करने वाली सभी कमपनियों के आउट सोर्स पर लगे करमचारी रविवार सुभा भोपाल के चिनार पार्क में जमा हुए और प्रदेशन किया करमचारीों का कहना है कि उन्हें नौकरी से निकाला जा रहा है कॉंग्रेस ने विधान सभाद चुनाव के दोरान अपने खोशना पत्र में वचन दिया था कि उन्हें नियमित किया जाएगा वे यहां मुखे मंतरी कमल नात को उनका वादा याद दिलाने के लिए आए हैं करमचारीों का कहना है कि उनकी बस एक ही मांग है कि उन्हें नियमित किया जाए आउट्सोर्स पर रखे गए लोगों का कहना है कि हमें कहा जा रहा है कि आप नई नौकरी ढूंड ले इसके बाद जब होपाल में इन परिशान करमचारीों की किसी ने सुध नहीं ली तो मजबूरन उन्हें सड़क पर उतरना पड़ा इन करमचारीों को उमीद थी कि उर्जा मंतरी या कोई बड़ा अधिकारी इनकी समस्याओं को सुनने तबजो देना चुरू करेगा लेकिन कुछ भी नहीं हुआ बाद में इन करमचारीों को खदेडने के लिए पुलिस ने हलका बल प्रयोग किया जिसके बाद ये पीड़ित करमचारी दरूदर हुए पुलिस के लाठी चार्ज और भगदर में कुछ लोगों को चोट भी लगी है करमचारी एक रूपिया आउट्षोट ठेका करमचारी की मांग रहा है कि उसको वर्तमान में जो वेतन ठेकेदारों के मात्यम से दिया जाता है उसमें उसका वेतन खरपा जा रहा है पुपाल सवचिता सरवेक्षण में पिछड़ा तो नगर निगम सफाई को लेकर एक्षन मोड में आ गया सारवजने किस्तलों को गंदा करने पर निगम के स्वास्ते अमले ने लोगों पर कारवाही करने शुरू करती गंदिकी करने वालों पर कहीं स्वाट फाइन लगाया तो कहीं किसी से उठक बैठक लगवा दी भुपाल गंदा नहो इसके लिए लोगों पर यह कारवाही निगम द्वारा जारी रहेगी बोपाल नगर निगम ने सारजने के स्थानों पर गंदा करने वालों पर सक्त कारवाही शुरू कर दी है भोपाल को गंदा करना अब आपको महगा पर सकता है पान गुटका खाकर सारजने के स्थाल पर थूगने और गंदा करने वालों की अब खैर नहीं निगम कर्मियों ने लोगों से पान गुट का थूगने पर उठक बैठक लगवाना शुरू कर दिया है शेहर के 85 वाड़ों में सावजने के स्थानों पर गंदिकी करने वालों पर निकम के स्वास्त अमले ने लोगों पर स्पॉर्ट जब फाइन लगाया खुले में लगुशंका करने पर रोक लगाई गई और अगर कोई ऐसा करता पाय जाता है तो उस पर स्पॉर्ट फाइन लगाय जा रहा है नगर निगम और महापौर आलोग शर्मा के इस पहल की लोगों ने तारीफ की है समय ब्रेक का है ब्रेक के बाद जल्द हाजिर होंगे आप देखते रहे हैं दखल लिएउज आप देख रहे हैं दखल लिएज संगीत की सवर लहरियों से सांस्कृत एक ताने बाने तक चंबल के पीड़ों से नकसलवादियों के गड़ ता जोपड़ी से महलों ता ठेलों से मेलों ता पकडंडियों से सडकों ता गाउं से शेहरों ता व्यापार से उद्योगों ता राजज़ीती से कूटनीती ता दखल नियूज आप क्या था अभ्यादियों से टुझा ड़्यादियों यूज आप अट ए लगाद। एलन्सेशिती लूज आप टियू यूज बाने से चुन्ह पर आप देख रहे हैं दखल न्यूज ब्रेक के बाद आपका स्वागत है 36 गड़ और मद्रदेश के अलग होने के बाद 36 गड़ लगातार विकास की रहा पर है फिर भी हमेशा से बस्तर के लोगों को पास्पोर्ट बनवाने की सुविधा का आभाव लगता था इनकी इस समस्या को देखते हुए विधायक अमिजोगी ने विदेश मंत्री को ट्विट कर बस्तर में पास्पोर्ट आफिस की मांगी थी जिस पर उन्हें विदेश मंत्री से साकारात्मक जवाब मिला है पास्पोर्ट के विधायक अमिजोगी ने विदेश मंत्री डॉक्टर एस जैस शंकर को ट्विच किया था जिस पर तकतरित कारवाई करवाने और जल्थी सुविधा देने की बात पर विदेश मंत्री डॉक्टर एस जैस शंकर का उनका आभार माना है आपको बता दे कि 36 गड़ विभाजन के बाद अमिर्जोगी के पिता जी जोगी 36 गड़ के मुख्यमंत्री थे उस वक्त भी वस्तर को पासपोर्ट कारणी की जरुवन थे कोटिल्य अकादमी भोपाल ने स्टुनेंट्स के लिए सेमिनार का आयोजन किया सेमिनार में अनुभवी अधिकारियों ने UPSC के चात्रों को सिविल सर्विसेस की तैयारी करने की रणनीती के बारे में बताया आयोजन में स्कॉलाश परिक्षा में पास हुए विध्यार्तियों के परिणाम भी घोशित किये गए गोपाल इस्तित कॉटेल अकैडमी में करियर सेमिनार का आयोजन किया गया आयोजन में मुख्य अथिती के तोर पर IRS लोकेश कुमार लिलारे ने सिविल सर्विसेस की तैयारी के बारे में छात्रों से बात की लोकेश कुमार ने चात्रों को तैयारी के लिए स्मार्ट स्टडी और कड़ी मेहनत करने की सलहा दे लिलहरे ने बदाया कि सिविल सर्विसेज में रैंक लाने के लिए समय का सही उप्योग के साथ किताबों का चैन जरूरी है तैयारी के सबसे पहले की कड़ी किसी भी परिक्षा का स्लेबस होता है लोकेश लिलहरे ने छात्रों से सवाल के जवाब भी दिये इनके बारे में मुझे जानकरी नागपूर के पास के रहने वाले वहां निसुल क्लासेज लगाते हैं और जो बच्चों के लिए इस प्रकार के सोशल विसूस पर काम करता है वहां पर मैं पूरा समय देता हूँ दोजाग्यश पैच का मैं इने डियू सर्विस से हूँ और इस समय दिल्ली में हूँ मैं बाला हर्ट के रहने कोटले अकाडमी भोपाल और चिंदवाडा के डारेक्टर राहुल रंगारे ने बताया कि विगत दिनों कोटले अकाडमी ने मेगा स्कॉलर्शिप परिक्षा का आयोजन किया था जिसका रिजल्ट खोशिद किया गया है लगभग 120 बच्चों को 100% तक स्कॉलर्शिप दी जा रही है रंगारे ने बताया कि जेंड चात्रों में काबलियत है उनको स्कॉलर्शिप दे कर तैयारी की सुनहरा आफसर दिया जा रहा है आयोजन में बारवी के बाद सिविल सर्विसेस में तैयारी की रणनीती पर चर्चा की कई कारेक्रम में विश्य विशे शग्यों ने विशे का चुनाव एवं परिक्षाओं की जटिलता के बारे में बताया इस मौके पर बड़ी संख्या में चात्रों के साथ अभिवावग भी मौजूद रहे आज यहाँ पे एक हमने स्कॉलर्शिप टेस्ट लिया था यूपीएस से एक्जाम के लिए यूपीएस सी की प्रिपरेशन करने के लिए बच्चों का एक टेस्ट लिया था जिन सेक्ड़ों बच्चों ने सेक्ड़ों स्टुडेंट ने यह टेस्ट दिया और आज उस टेस जी जो आई आरे से जी एस्टी डिपार्मेंट में असिस्टन कमिशनर के पत्पकारे रथ है वह आज हमारे मुख्यातिती के रुप में यावपस्तित है और वहाँ उन चात्राओं को पुरस्कुत करंगे जिन चात्राओं ने इस टेस्ट में भाग लिया था और उसमें से कई चात्रों को 100% स्कालर्शिब यहाँ पर मिली है राइपूर में शाष्की आयरुवेदिक कॉलेज अस्पताल में पदस्त डॉक्टर सोमेश के विरुद नर्सों ने बतसलूकी की शिकायत की थी शिकायत का अधार एक वीडियो है जो एक नर्स ने बनाया था जिसमें डॉक् चाहिए नर्सों को बिठाकर मुवफली खा रहे हैं और कह रहे हैं कि जब तक मेरी मुवफली खत्व नहीं होती कोई यहां से जाएगा नहीं इस मामले में नर्सों की शिकायत के बाद डॉक्टर ने भी नर्सों के विरुद लिखित शिकायत की है डॉक्टर ने आरोप जाश शुरू कर दी है मामला 36 गड़ सरकार के भी संज्यान में है अब लोग का कहना है आप लोग रिपोर्ट रजिस्टर में लिख देते हो कि हम लोग उपस्रित नहीं थे सुत्रों के मुताबिक जाश कमेटी बारी-बारी से बयान ले रही है बीते दिनों से लगा तार जाश शुरू कर देते हैं अब लोगों को रात को बैठाया कहा कि ऐसा बैठो यह अनुचित विवार जो होगा उसमें विवागी जाश के बात जो उचित करवाई हैं जरू कर वे हैं सरकारी अस्पतालों में लापरवाही का धर्रा सुधरने का नाम नहीं ले रहा सरकारी अस्पताल के लचर रवईये के कारण कई बार मरीजों की जान परवन आती हैं इन सरकारी अस्पतालों में या तो सुबिधाय नहीं हैं और जो हैं वो ठीक से काम नहीं करते हैं एक ता जात नरंटिवारी को सीने में दर्द की शिकायत के बाद स्वास्त केंदर में भरती कराया गया था मरीज के परीजनों ने डॉक्टर से मरीज को ऑक्सिजन उपलब्ध कराने की बात कही तो ऑक्सिजन सिलेंडर लाया गया मगर वो खाली था दूसरा सिलेंडर चालू ही नहीं हो रहा था तीसरा ताले में बन था जब तक वेसलेंडर आया तब तक मरीज की जान चली गई मरीज के साथ हुई लापरवाही के गारंट परीजन हंगामा करने लगे और डॉक्टरों पर आरोप लगाया कि यदि ततकाल मरीज को ऑक्सिजन मिल जाती तो शायद मरीज की जान पचाती हंगामा होते देख स्वास्ते केंदर में पुलिस और तेसिलदार मौके पर पहुंचे और मरीज के परीजनों को समझाया और लापरवाही बरतने लगाया गया तो बताते हैं कोई मांसिंग करके हैं और उनने फॉन लगाया पुलिस विवाग ने उनने बूला जोरदार बारिश के बाद जबलपूर के सभी नर्मदा तट और घाटो पर जलिस्तर बढ़ गया है पुलिस प्रशाशन ने लोगों को अलर्ट कर चेतावनी दी है कि पानी के बहाव वाले इलाकों से दूर रहे इसके बावजूत लोग मानने को तयार नहीं है जला दीगरन छेतर में लगातार हो रही बारिश के बाद बारगी बांध भी लवालब हो चुका है जिसे देखने के लिए बड़ी संख्या में बरे टक वहाँ पहुँच रहे हैं जो बिना जगा देखे और खत्रे का अंदाजा लगाए नदियों के किनारे खड़े होकर सेल्फी ले रहे हैं बारगी बांध के पास ये तस्मीरे बता रही है कि प्रशाशन द्वारा दीगे चेतावनी को लोग कितनी गंभीड़का से ले रहे हैं कई बार ऐसे खत्रे मोल लेने के दौरान लोग अपनी जान तक गवा जुके हैं और हर दिन हाथसे के संबंद में खबरे आ रही हैं बारहाई पुलिस अभीकारियों ने एक बार फिर लोगों से अपील की है कि यदि वे नर्मदा तटो पर घुमते नजर आते हैं कार में तीन लोग फसे नजर आ रहे थे रहागीरों ने देर ना करते हुए तीनों कार सवारों को सुरक्षित बाहर निकाल लिया संतिर्दारामनगर के समीप हलालपुरा भोपाल इंदोर हाईवे पर अचानक चलती कार में आग लग गई जब तक लोग कुछ समझ पाते तब तक कार पूरी तरहां आग की चपेट में आ चुकी थी ये हाथसा इसाई कबरिस्तान हलालपुरा के पास फोड कार में हुआ कार में तीन लोग सवार थे मौके पर मौझूद लोगों की मदद से कार सवारों को सलामत बाहर निकाला जा सका कार सवार सभी लोग सुरक्षित हैं अंदाजा लगाया जा रहा है कि आग शौट सरकिट के कारण लगी होगी मौके पर बैरगर थाना पुलिस ने आग लगने के कारणों की जाँश रू कर दी है स्वाधिन्ता दिवस से पहले मदद प्रदेश की बेटी मेगा परवार ने हिमाले के माउंट एवरेस्ट के बाद अब यूरोप के सबसे उचे परवत माउंट एलब्रोस की चोटी परती रंगा फैराया यह किर्तिमान बनाने वाली ये प्रदेश की पहली महिला है सिहोड जिले के ग्राम भोजनगर की मेगा परमार रूस के परवत माउंट एलब्रोस पर आठ अगस्त को इस्थानिये समय अनुसार सुभा दस बचकर 14 मिनिट पर माइनस 18 डिगरी तापमान में पहुची थी मेगा भोजनगर गाओं के किसान दामोदर परमार वा मंजू परमार की बेटी है मेगा ने इसी साल 22 मै को विश्व के सबसे उचे परवत माउंट एवरस्ट को फतेह किया था मेगा ने अपना एक्सपेडेशन 5 अगस्त को शुरू किया था आठ अगस्त को रात एक बजे निकल कर सुभा 10 बच कर 14 मिनट पर चोटी पर पहुच का सम्मिट किया मेगा की टीम लीडर भरत गाइड यूरी वा सदस्यारून आशा महिपाल सतीश और शेखर थे मेगा को पहला बाल विकास विभाग ने बेटी बचा अभियान का ब्रांड एमबैसेजर घोशित किया है तिरंगे की आन बान और शान के लिए राइपूर में एक एतिहासिक रैली निकाली गई इसमें 15 किलोमीटर लंबे तिरंगे को लेकर हजारों लोग सडकों पर निकले मेरी आन तिरंगा है मेरी शान तिरंगा है मेरी जान तिरंगा है इस गीत के साथ राइपूर में 15 किलोमीटर लंबे तिरंगे की रैली निकाली गई स्कूली बच्चे और शेहरवासी मानव शिंकला बनाकर दोनों और से तिरंगा जंडे को पकड़ कर चल रहे थे। देश भक्ती से ओत प्रोध राइपूर के हाजारों स्कूली बच्चों के साथ शेहरवासी भी इसमें शामिल हुए। स्कूली बच्चों द्वारा धुनची आरती की गई। तिरंगा रैली की शुरुवात में पुलिस बैंड द्वारा मार्च पास किया गया। नौन प्रोफेशनल गायकों को मंच देने के उद्देश इसे किया गया था। इस मौके पर परियावरन बचाने का संदेश भी दिया गया। नौन प्रोफेशनल गायकों ने गीत पर लोग ठिरखते नज़र आए। बड़ी संख्या में पहुचकर शेताओं ने इस शांदार संगीत कारिकरम की थमाकेदार प्रस्तुतियों का लुफ्त उठाया। कलाकारों ने किशोर रफी समेथ कई गायकों के कई रोमैंटिक गीतों की प्रस्तुति भी दी जिस पर श्रोता जम के थिरके। कारिकरम का आयोजा नौन प्रोफेशनल गायकों को मंच देने का उद्देश भी था। गायकों ने एकल और डुटर सिंगिंग का टैलेंट डिखाया। गायकों ने त्योट गीतों को गाकर समा बान दिया। कारिकरम के आयोजग जगदीश राइकवार ने बताया कि यह कारिकरम नए गायकों को प्लाटफर्म देने के उद्देश से किया गया है। संगम्टू की साफलता का श्रे सभी गायकों और कलब से जुड़े लोगों को जाता है। संगम्टू की साफलता का श्रे संगम्टू के आयोगों को जाता है। स्थे आज प्रोग्राम हो रहा है। मुझीकल नाइट शमा फेंस कलब के स्वजन से संगम तू इसका उदेश यह रहा है कि मोपाल मुझ सारे मुझीकल गुरूप है तो मैंने मन में सोचा कि इन सब को एक प्लेट फार्म पे लाए जाए तो मैं इसको से समय कामियाब रहा है इससे पहले संगम मन में बहुत गुर शोताओं ने तुझ संगप्रीत लगाई किसी रह में और इतना तो याद है मुझे गीतों को काफी पसंद किया और गायकों की सरहना भी की शामा फेंस क्लब के अध्यक्ष इक्राम उलहक ने बताया कि कारिक्रम में परियावरन बचाने का संदेश भी दिया गया इसके साथ ट्राफिक नियब के पालन करने का शोताओं से आग्रह भी किया गया जो लोग यहाँ पर हमारे बाहर से संघर बुलाते ही पहर से सिंघर पुलागे प्रोग्राम कराते ही तो वह खलाप के आप जरजर भुपाली सुनाएंगे आपको वहरन समाचार नमस्कार बहरन समाचार में आपको वेलकम करें हूं मैं हूं जर्जर भोपाली कुछ दिन पेले कलन भाई मेरे से बोल ला थे कि बहुत बड़ा दमाखा होने बाला है कि ऐसा बढ़ने वाला है मम आप पूरी मिलेटरी पहुंच रही है वाकि लोगों को यहां से निकाल जा र बड़ा दी अमिश्वानी वता यह सब बड़ा दमाखा जो सटर साल से जो गल्ती चली आ रहे थी उसको एक दिन में खटाक दिया और मैं वतारे हूं इस पे कॉंग्रेस की नेता यह से बिल विलाए फिर रहे हैं इनमें कोई संपट नहीं क्या बेटरी क्या सपोर्ट करें इसका क्या करें कुछ कॉंग्रेस की नेता है सही बात बोला है वह देश में अच्छा हुआ कश्मीर के लेका कन्यक वारी तक देश में एक ही कानून चलेगा और महां की लड़किया अगर दूसी जगा शादी कर लेती तो उनकी प्रावर्टी में को हिस्तेदारी नहीं रहत अब क्या हो गया अब दिल्ली जयता महूल हो जाएगा जैसे दिल्ली के मुक्यमंत्री केजरी वार एल्डी चलती रहती है वह एल्डी पावर फुल रहेगा उसकी चलेगी जादा वह ताकत बर रहेगा पाकिस्तान हमारे जो पड़ोशी देश है बेवज़े चिल लाए जा करो बुकों मर रहे हैं लोग उनका इंतजाम करो उसके बारे में सोचो हमारी जिंता मत करो पड़े में टांग मत आ रहा हूं हां बता रही हूं हो आदके लिए मोजी जी का फोटो चल लिया है वह उन्होंने लाल के लिए पर त्रेंगा फेर आए तो बहुत दिनों पेली हा वह भड़ दिखाया रहा है वह उन्होंने अदमी देखो बेले दर्ड संकल्प किया था इनोंने दारा 370 अड़ाने का उस बाक और उन्होंने करके दिखा दिया बता यह काम पहलाती है उस पूरे देश में बतारे हूं बाल के आहलात बने हूए कई जगे बाल में भी बतारे हूए को तो अभी जेल में ठूसें जा रहा है उनके जो अपराद हैं के जिन मौने पॉली चल ली ती में कश्मीर में हैं की दोखाने चल ली सब की बन होने वाली है हां मैं भी जाओं भईया मेरे दोखान खुलने का टाइम हो गया नमस्कार आप देख रहे हैं दखल ली ओड़ रबिंटरनाथ तेगोर युनिवर्सिटी फॉर्मली नोन अस आइसेक्ट युनिवर्सिटी अपाइनेर्स इंस्किल देवल्पमेंट विद फोकस उन क्रेटिंग इंडुस्टी रेडी प्रफेशनल्स जॉइन इंडिया प्रेमियर स्किल बेस्ट युनिवर्सिटी रबिंटरनाथ तेगोर युनिवर्सिटी संगीत की स्वर लहरियों से सांस्कृत एक ताने बाने तक चंबल के पीड़ों से नकसलवादियों के गड़ ता जोपडी से महलों ता ठेलों से मेलों ता पकदंडियों से सडकों ता गाउं से शेहरों ता व्यापार से उद्योगों ता राज़जीती से कूटनीती ता दखन नीव्स आप के हट ता थे लग्यादी ता लंच्टीए रश्टीए यदिवर्सिटी लोग उन तो lsdtu.ac.in